Compound leaf का एक टाइप होता है पामेटली compound leaves. अगर लेमिना में इंसीजन बढ़ के पीटियोल तक जाने लगे तो फिर ऐसी लीव्स को हम पामेटली compound leaf की कैटेगरी में रखते हैं। ये जो आप छोटा सा प्लांट देख रहे हो, ये है एक cloverleaf का प्लांट जिसे हम trifoliate palmately compound leaf कहते हैं। अब आप ये जो छोटे-छोटे तीन इसके देख रहे हो, ये होते हैं लीफलेट्स। और अगर इंसीजन की बात करें तो ये तीन लीफलेट्स में आपको प्रॉपर इंसीजन दिख रहा होगा जो कि पीछे पीटियोल तक छू रहा है। तो ऐसी लीफ को फिर हम पामेटली compound leaf की कैटेगरी में रखते हैं। और ये है trifoliate क्योंकि इसमें तीन लीफलेट्स बन रहे हैं। तो ये है trifoliate palmately compound leaf का एक एग्जाम्पल जिसे हम cloverleaf के नाम से भी जानते हैं। Thank you.